Hello and welcome to study booster. जैसे कि आप जानते हैं कि पिछली वीडियो में हमने टेंस को कंप्लीट पढ़ लिया है। टेंस को कंप्लीट पढ़ने के बाद अब हमारे पास बचते हैं कुछ महत्वपूर्ण यूज, जैसे कैन, कुड, मे, माइट, इस प्रकार के और भी बहुत से यूज हैं जिन्हें हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। यहाँ से आप देख सकते हैं कि ये हमारे यूज हैं जिन्हें हमें पढ़ना है। तो सभी को हम इस एक ही वीडियो में तो नहीं पढ़ सकते, धीमे धीमे करके हम पाँच या चार ऐसे करके पढ़ेंगे, देखते हैं कितने वीडियो में कंप्लीट होता है। उसके बाद यहाँ से आप देख सकते हैं कि कुछ सेंटेंस हैं, जैसे आपको कंडीशनल सेंटेंस हो गया, इम्परेटिव सेंटेंस हो गया, इस प्रकार के जो सेंटेंस है उसे भी हम इस सीरीज में देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम पढ़ेंगे यूज टू वुड का यूज। यहाँ से आप देख सकते हैं कि यूज टू वुड का प्रयोग कहाँ पे होता है। इसका प्रयोग उस समय किया जाता है जब कोई कार्य पास्ट में बार-बार किया गया हो या करने की आदत रही हो। अर्थात जो कार्य पास्ट में बार-बार किया जाता है या पास्ट में करने की आदत रहती है, इस प्रकार के सेंटेंसों में हम यूज टू वुड का प्रयोग करते हैं। जैसे आप यहाँ से देख सकते हैं कि वह सब क्रिकेट खेला करते थे। अब इससे हमें क्या समझ में आता है सेंटेंस को पढ़ने के बाद कि क्रिकेट के खेलने का जो कार्य है वो पास्ट में, मतलब कोई जो क्रिकेट खेलता है वो पास्ट में उस कार्य को क्या कर रहा है, बार बार कर रहा है, अर्थात बार बार वो क्रिकेट खेल रहा है। अगला सेंटेंस आप देख सकते हैं कि वह english नहीं बोला करता था, english नहीं बोला करता था। ये भी हमारा जो कार्य है ये पास्ट का है, जो पास्ट में बार बार होता था। अब यहाँ से आप देख सकते हैं अगला, क्यों तुम english बोला करते थे, तो ये हमारा इंट्रोगेटिव है, यहाँ पे ये निगेटिव है, तो इसे हम अब बनाते हैं। तो यहाँ पे हमने इसको बनाने के लिए कोई भी रूल नहीं लिखा है, आपको एक सिंपल सा रूल है उसको याद रखना चाहिए कि पहले हमारा क्या आएगा, सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद क्या आएगा, वर्ब, और वर्ब के बाद क्या आएगा, ऑब्जेक्ट। इतनी चीज़ों को आपको याद रखना है। अब देखिए अगर हेल्पिंग वर्ब, हेल्पिंग वर्ब है उसमें तो उसे आपको यूज करना है जस्ट सब्जेक्ट के बाद। ये आपका जो ये रूल है ये सभी यूजों में लग सकता है। यहाँ पे अगर कोई भी, जैसे अभी यहाँ पे आया यूज टू वुड, तो सब्जेक्ट के जस्ट बाद हम क्या लगा देंगे, यूज टू वुड। जैसे यहाँ पे पहला सेंटेंस आप देख सकते हैं, वह सब क्रिकेट खेला करते थे, वह सब का हमारा हो जाएगा दे, और सब्जेक्ट के जस्ट बाद हमें यूज टू वुड में से किसी एक का प्रयोग करना है। तो यहाँ से हम लिख लेंगे यूज्ड टू, उसके बाद वर्ब आएगा तो खेलना का हो जाएगा हमारा प्ले, और उसके बाद जो बचता है वो हमारा आ जाएगा किसमें, ऑब्जेक्ट में। तो हमारा यहाँ से बचा क्या, क्रिकेट, तो यहाँ से हम लिख लेंगे क्रिकेट। तो सेंटेंस हमारा क्या बना, they use to play cricket. आप इसे इस प्रकार से भी बना सकते हैं कि they would play cricket, they would play cricket. एक बार फिर से हम इसे समझते हैं। देखिए इसके लिए हम एक सिंपल सा रूल याद रखेंगे, सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट। यहाँ पे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म भी कह सकते हैं आप। तो ये हमारा सब्जेक्ट, उसके बाद वर्ब, उसके बाद ऑब्जेक्ट। और दूसरी चीज़ इसमें हमको याद क्या रखना है कि जो भी यूज रहेगा उसे हम जस्ट सब्जेक्ट के बाद यूज करेंगे। जैसे हमने यहाँ पे देखिए पहले सब्जेक्ट को लिखा, उसके बाद यूज टू को लिखा। यहाँ से आप देख सकते हैं पहले सब्जेक्ट लिखने के बाद हमने क्या किया कि यूज टू लगाया, उसके बाद वर्ब और उसके बाद ऑब्जेक्ट। तो इस प्रकार आप इसे सिंपली बना सकते हैं। अब अगला हमारा सेंटेंस क्या है कि वह english नहीं बोला करता था। तो वह का क्या हो जाएगा, ही। ही हो गया। उसके बाद क्या लगाना है हमें, सब्जेक्ट के जस्ट बाद यूज टू या वुड का प्रयोग करना है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे यूज्ड टू, सॉरी यहाँ से हम जो टू का प्रयोग करेंगे नॉट के बाद करेंगे। जैसे यहाँ से देख रहे, देख सकते हैं आप यूज टू है तो यूज्ड और टू के बीच में हमें क्या लिखना है, नॉट लिखना है। तो यहाँ पे पहले हम क्या लिख लेंगे, नॉट, उसके बाद टू। अब देखिए हो गया ही यूज not to, उसके बाद वर्ब आ जाता है हमारा। वर्ब क्या है हमारा, स्पीक। तो ये हमारा स्पीक हो गया। उसके बाद ऑब्जेक्ट आएगा, तो ऑब्जेक्ट हमारा क्या है इसमें, english. तो हमारा सेंटेंस क्या बन जाएगा, he use not to speak English. आप इसे इस प्रकार से भी बना सकते हैं कि he would not speak english. तो इस प्रकार से हम इसे बना सकते हैं। अब अगला हमारा क्या है, क्या तुम english बोला करते थे। अब ये हमारा इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, तो हम क्या लगाएंगे पहले वुड। जो हमारा इंट्रोगेटिव का हमने टेंस में रूल पढ़ा है, सेम उसी रूल से भी इसे बनाना है। बस वहाँ पे जो आप हेल्पिंग वर्ब यूज करते थे टेंस के अनुसार, आप यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब यूज टू या वुड का प्रयोग करेंगे। तो हमारा सेंटेंस शुरू होगा जो वुड से, उसके बाद सब्जेक्ट हमारा क्या है, तुम, तो यहाँ से हम लिखेंगे यू, उसके बाद स्पीक, उसके बाद english. तो हमारा सेंटेंस क्या बन जाता है, वुड you speak english. तो एक बार फिर से हम इसे रिवाइज कर लेते हैं। देखिए, यूज टू वुड का प्रयोग वहाँ पे होगा जब पास्ट में कोई कार्य बार बार किया गया हो। जैसे हम कहें कि वह स्कूल जाया करता था, वह अंग्रेजी पढ़ा करता था, मैं हिंदी बोला करता था। मतलब जो कार्य पास्ट में बार बार हुआ रहता है उसके लिए हम यूज टू या वुड का प्रयोग करते हैं। अब इसके रूल यहाँ से आप देख सकते हैं। सिंपली हमको एक सिंपल सा रूल है, सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट, इसको हमें याद रखना है। तो इसको हम याद रखेंगे कि सब्जेक्ट आएगा, उसके बाद वर्ब और उसके बाद ऑब्जेक्ट। और एक चीज़ इसमें और इंक्लूड हो जाएगी, वो क्या है कि सब्जेक्ट के बाद हमको यूज टू, वुड या जो भी हेल्पिंग वर्ब आएंगे, इसके आगे जो भी हम यूज पढ़ेंगे, सब्जेक्ट के जस्ट बाद उसका यूज करना है। तो यहाँ से हमने क्या देखा कि वह क्रिकेट खेला करते थे। तो खेला करते थे, इस बात से हमें ये समझ में आ गया कि ये कार्य जो है पास्ट में बार बार हुआ है। तो हम इसके लिए क्या यूज करेंगे, यूज टू या वुड का यूज करेंगे। तो हमने पहले यहाँ पे लगाया सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद हमने क्या किया, यूज टू का प्रयोग किया, उसके बाद वर्ब हमारा आ गया, वर्ब लिखा, उसके बाद ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट यहाँ पे हमने लिख लिया। तो कुछ इस प्रकार से आप सेंटेंसेस को बना सकते हैं। आशा करते हैं आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अब हम चलते हैं अपने अगले यूज पे। अगला यूज हमारा क्या है, started to, began to. देखिए इसका प्रयोग क्या किया जाता है जब सन, किसी सेंटेंस के लास्ट में लगा, लगी, लगे आ जाए। ठीक है, जब किसी भी सेंटेंस के लास्ट में लगा, लगी, लगे आ जाए तो उस टाइम हम started to या बिगेन टू का प्रयोग करते हैं। जैसे आप यहाँ नीचे सेंटेंस देख सकते हैं, वह सब क्रिकेट खेलने लगे, लास्ट में क्या आया हमारा, लगे। तो यहाँ भी हम सिंपली अपना रूल याद रखेंगे कि सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद वर्ब और वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट, और सब्जेक्ट के जस्ट बाद हमको यूज करना है started to या बिगेन टू का। तो अब आते हैं सेंटेंस पे। सेंटेंस हमारा क्या है, वह सब क्रिकेट खेलने लगे। वह सबको हम क्या लिखेंगे, ये हमारा सब्जेक्ट है तो वह सब का हो जाएगा दे। तो यहाँ पे हम पहले लिख लेते हैं दे। उसके बाद देखिए हमने अभी कहा कि सब्जेक्ट के जस्ट बाद हम started to या बिगिन टू का प्रयोग करेंगे। तो यहाँ आप दोनों में से किसी एक का प्रयोग कर सकते हैं। अभी हम लगाते हैं यहाँ पे started started to. उसके बाद हमारा क्या आता है? वर्ब। वर्ब इसमें क्या है? खेलना। तो खेलने का क्या हो जाएगा? प्ले। उसके बाद आएगा हमारा ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट हमारा क्या है? क्रिकेट। अब हमारा सेंटेंस बन गया। सेंटेंस क्या बना? They started to play cricket. अब देखिए, इसे हम एक तरीका और है, वैसे भी बना सकते हैं, उसे भी देख लेते हैं। अगर आप चाहते हैं कि इस टू का इसमें प्रयोग न किया जाए तो आप इस सेंटेंस को कुछ इस प्रकार से बनाएंगे, they started playing. अगर आप वर्ब में आईएनजी लगा देते हैं, जब हम वर्ब में आईएनजी लगा देंगे तो उस टाइम हम इस टू का प्रयोग नहीं करेंगे। तो इस टाइम हमारा सेंटेंस क्या बन जाएगा? They started playing cricket. अब देखिए, अब बिगिन टू भी इसमें लगा सकते हैं। उसे किस प्रकार से बनाएंगे? सेम वही रहेगा। पहले हम लिखेंगे दे, उसके बाद स्टार्टेड, सॉरी यहाँ पे हमें बिगिन का प्रयोग करना है, तो they begin, began to play cricket. तो ये हमारा सेंटेंस बनेगा कि they began to play cricket. अब इसमें भी अगर आप टू नहीं लगाना चाह रहे हैं तो इस टू को आप हटा के इसके जगह इस वर्ब में आईएनजी लगा सकते हैं, जैसे they began playing cricket. तो इन चारों प्रकार से, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं, हमने सेंटेंस को कितने तरीके से बनाया, चार तरीके से बनाया। तो इन चारों तरीकों से आप सेंटेंस को बना सकते हैं। लेकिन आप क्या करिएगा, सिंपली started to या बिगिन टू का ही प्रयोग करिएगा। अभी आपको इसको समझना उचित होगा। अब मैं कुछ सेंटेंस आपको बोल रहा हूँ जिसे आप कॉपी पे लिखिए और बनाने का प्रयास करिए। जैसे, वह बाजार जाने लगा, वह सब हिंदी पढ़ने लगे, तुम अपना होमवर्क करने लगे। तो ये तीनों सेंटेंस आप कॉपी पे बना के ट्राई करिएगा। अब हम देखते हैं यूज should का, must का और ought to का। देखिए, इसका प्रयोग उस समय किया जाता है जब वाक्य के अंत में क्या आ जाए, चाहिए आ जाए।
उस टाइम हम किसका यूज़ करेंगे? शुड का या must का या Ought To का। अब यहाँ से आप देख सकते हैं, पहला सेंटेंस हमारा क्या है? तुम्हें यहाँ अंग्रेजी बोलना चाहिए। तो लास्ट में हमारा क्या आ गया? चाहिए। इसका मतलब कि अब हम यूज करेंगे किसका? शुड का, must का या Ought To का। तो यहाँ भी हमारा वही सिंपल रूल याद होना चाहिए कि पहले हमारा क्या सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद वर्ब और वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट, और इस सब्जेक्ट के बाद ही हमें किसका यूज करना है? Should, must, Ought To का। तो यहाँ पहले हमें आ गया तुम्हें, तो यहाँ पे क्या होगा? ये अपना सब्जेक्ट होगा और इसके लिए हम यूज करेंगे यू का। तो हमने यहाँ पे लिख लिया यू। उसके बाद should, must, Ought To में से यूज करना है। अभी आपको ये समझ में आ जाएगा कि कहाँ पे हमें शुड का यूज करना है, must का यूज कहाँ पे करना है और Ought To का कहाँ पे करना है। तो पहले हम यहाँ पे सिंपली क्या लगा लेते हैं? शुड। अब शुड होने के बाद हम इसमें खोजेंगे कि हमारा वर्ब क्या है। तो बोलना यहाँ पे हमारा क्या है? वर्ब है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे स्पीक। उसके बाद हमारा क्या आएगा? ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट यहाँ पे क्या है? english. तो यहाँ से हम लिख लेंगे english और यहाँ के लिए हम यूज करेंगे हियर. तो सेंटेंस हमारा क्या बन जाएगा? You should speak English here. ठीक है। अब इसके नीचे अब देखिए दूसरा सेंटेंस, तुम्हें हिंदी अवश्य बोलना चाहिए। अब जिस सेंटेंस में आपको अवश्य देखने, देखने को मिले और साथ ही साथ लास्ट में चाहिए आए, वहाँ पे हमको यूज करना है must का। तो इसे आप याद रखेंगे कि जिस सेंटेंस में अवश्य, अवश्य आ जाए और लास्ट में चाहिए आए, वहाँ पे हम किसका यूज करेंगे? must का यूज करेंगे। तो तुम्हें हिंदी अवश्य बोलना चाहिए। पहले हमारा क्या आएगा? सब्जेक्ट। सब्जेक्ट क्या हो गया? यू। उसके बाद हमने कहा था कि यहाँ पे सब्जेक्ट के बाद हमें जो यूज हम पढ़ रहे हैं उसका यूज करना है। ठीक है। तो अभी हम पढ़ रहे हैं should, must Ought To का, तो इन तीनों में से कोई एक लगाना है। तो जैसा कि आप जानते हैं कि सेंटेंस में अवश्य आया है तो इसके लिए हम क्या यूज करेंगे? must. तो यहाँ पे हम लिखेंगे must और उसके बाद वर्ब। वर्ब हमारा क्या है? बोलना। तो यहाँ से हम लिखेंगे स्पीक और उसके बाद हमारा क्या आएगा? ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट हमारा क्या है? हिंदी। तो सेंटेंस हमारा क्या बना? You must speak Hindi.
अब अगला हमारा सेंटेंस क्या है कि तुम्हें अपने माता पिता की आज्ञा माननी चाहिए। अब पहले सेंटेंस में और तीसरे सेंटेंस में आपको कुछ डिफरेंट दिख रहा होगा। यहाँ से जो हमारा पहला सेंटेंस था, ये एक सामान्य वाक्य था। जैसे हमने क्या कहा इसमें कि तुम्हें यहाँ अंग्रेजी बोलना चाहिए, एक सामान्य सा वाक्य था। लेकिन यहाँ पे क्या है कि तुम्हें अपने माता पिता की आज्ञा माननी चाहिए। तो जहाँ भी आज्ञा, आदर ऐसी बातें आए वहाँ पे हम किसका यूज करेंगे, या तो must का यूज कर लेंगे या, या तो Ought To का यूज करेंगे। तो यहाँ पे हम must भी लगा सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हम क्या लगा के यूज करेंगे, इसको Ought To का प्रयोग करके इस सेंटेंस को बनाएंगे। Must भी लगा सकते हैं आप। तो पहले हम क्या लाते हैं यहाँ पे, सब्जेक्ट। तो सब्जेक्ट हमारा हो गया यू, उसके बाद Ought To, और उसके बाद क्या होगा, ओबे your parents. तो ये हमारा सेंटेंस बन जाएगा, you ought to obey your parents. या आप इसी को इस प्रकार से बना सकते हैं कि you must obey your parents. अब यहाँ पे हमने must क्यों लगा दिया, देखिए हमें अवश्य ही अपने माता-पिता की आज्ञा माननी चाहिए, तो यहाँ पे हम must का भी यूज कर सकते हैं, लेकिन हम इस बात का ध्यान रखेंगे कि जब सेंटेंस में अवश्य आएगा तभी must का यूज करेंगे। ठीक है, अब यहाँ से हमारे दो वाक्य और बचते हैं, हमें यहाँ क्रिकेट नहीं खेलना चाहिए, तो हमें का क्या हो जाएगा, we should, और उस should के बाद हम क्या लगाएंगे, not play cricket here, we should not play cricket here. उसके बाद यहाँ से अगला देखिए, क्या तुम्हें वहाँ जाना चाहिए, तो इसका क्या बनेगा, should you go there, should you go there. देखिए ये जो हमारा है ये इंट्रोगेटिव सेंटेंस है। तो इंट्रोगेटिव सेंटेंस में हम क्या करते हैं, आपको रूल अगर टेंस का याद हो तो सेम वही रूल हमें यहाँ भी अप्लाई करना है, बस यहाँ पे चेंज क्या है, जो वहाँ पे हम हेल्पिंग वर्ब यूज करते थे उस हेल्पिंग वर्ब की जगह यहाँ पे हम should का प्रयोग करेंगे।
यहाँ से आप देख सकते हैं कि हमने यहाँ पे इसका रूल लिख दिया। पहले क्या आएगा? W H should subject verb की फ़र्स्ट फॉर्म और उसके बाद ऑब्जेक्ट। <clears throat> तो डब्ल्यू एच का प्रयोग इसमें नहीं होगा, क्योंकि आप जानते हैं डब्ल्यू एच का यूज़ कहाँ पे होता है। जब ये सेंटेंस जो क्या लिखा है, ये सेंटेंस के बीच में आता है। ठीक है? तो हम सेंटेंस को कहाँ से शुरू करेंगे? शुड से। तो शुड, उसके बाद हमारा क्या आएगा? सब्जेक्ट। तो सब्जेक्ट you हो गया। उसके बाद हमारा आएगा वर्ब, तो हमने वर्ब लिख लिया। उसके बाद आएगा ऑब्जेक्ट। तो इस सेंटेंस में हमारा कोई भी ऑब्जेक्ट नहीं है। तो ऑब्जेक्ट के बाद जो आता है वो अदर आता है। तो यहाँ पे लास्ट में हम क्या लिख लेंगे? अदर। तो सेंटेंस हमारा क्या बन जाएगा? Should you go there. आशा करते हैं आपको इतनी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अब हम देख लेते हैं कि इसी शुड का प्रयोग अगर सेंटेंस पास्ट में हो तब हम उसका प्रयोग किस प्रकार से करेंगे। देखिए, यदि वाक्य पास्ट में हो तो शुड के साथ हमें हैव का प्रयोग करना है। शुड के साथ हम किसका प्रयोग करेंगे? हैव का। इसको आप याद रखिएगा कि अगर सेंटेंस पास्ट में हो तो शुड के साथ हमें हैव का प्रयोग करना है। जैसे नीचे आप सेंटेंस देख सकते हैं, तुम्हें अंग्रेजी बोलना चाहिए था। तो लास्ट में था आ गया, तो था से हमें ये समझ में आ गया कि ये सेंटेंस कहाँ पे पास्ट का है। अब जब सेंटेंस पास्ट का है और उससे पहले भी हम हमने ये देखा कि चाहिए है, तो चाहिए के लिए हम शुड का प्रयोग करते हैं, और सेंटेंस पास्ट में है तो शुड के साथ हैव का प्रयोग कर देंगे। तो यहाँ हमारा क्या बनेगा? You should have. अब यहाँ से एक चीज़ और आप याद रखिएगा कि जब भी आप सेंटेंस को पास्ट में बनाएंगे, यहाँ पे शायद हमने यहाँ पे लिखना भूल गया, वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज करनी है आपको, हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज करनी है। तो यहाँ से हमारा वर्ब क्या है? बोलना। तो ये क्या हो जाएगा हमारा? स्पोकन। और लास्ट में हमारा क्या बचता है? english. तो यहाँ से हम लिख लेंगे english. तो सेंटेंस हमारा क्या बन जाएगा? You should have spoken English. हमें इसमें याद क्या रखना है कि अगर चाहिए आ जाए और ये पास्ट में रहे, मतलब पास्ट में कोई सेंटेंस हो, ठीक है, उस टाइम हमें शुड के साथ हैव का प्रयोग करना है। <clears throat> और एक चीज़ और इसमें याद रखना है कि हमें इसमें वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज करनी है। अब अगला सेंटेंस हम देखते हैं क्या है, तुम्हें क्रिकेट नहीं खेलना चाहिए था। तो ये क्या बनेगा हमारा? You should not have played, verb की थर्ड फॉर्म यूज करना है, प्लेड क्रिकेट। सेंटेंस हमारा क्या हो जाएगा? You should not have played cricket. आशा करते हैं इतनी चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। अब देखिए एक सेंटेंस आता है, जैसे हमने यहाँ पे लिखा है धीरे चलो कहीं ऐसा ना हो कि तुम गिर जाओ, ठीक है। तो ये जो कहीं ऐसा ना हो, इसके लिए हम प्रयोग करते हैं लेस्ट का, और इस लेस्ट के बाद हम किसका प्रयोग करते हैं? शुड का। जैसे यहाँ पे देखिए सेंटेंस को हम जब बनाएंगे किस प्रकार से बनाएंगे, धीरे चलो, तो इसका हम बनाएंगे वॉक स्लोली, वॉक स्लोली। अभी आप इस सेंटेंस को नहीं समझ रहे होंगे क्योंकि यहाँ पे वर्ब क्या है वो पहले ही आ गया। इसको हम आगे पढ़ने वाले हैं इंपरेटिव सेंटेंस में, तो अभी आप इसको सिंपली ऐसे याद रखें कि वॉक स्लोली, और इसके बाद हम किसका यूज करेंगे? लेस्ट का। यहाँ से हम लगाएंगे लेस्ट। देखिए इतना हो जाने के बाद, ठीक है, आपको इसमें ढूंढना है सब्जेक्ट, तुम गिर जाओगे, ठीक है। तो यहाँ पे सब्जेक्ट क्या है? तुम, तो यू, और यू के बाद हम लगाएंगे शुड फॉल। तो सेंटेंस हमारा क्या बनेगा? Walk slowly lest you should fall. अब हम कुछ सेंटेंस बोलते हैं जिसे आप स्वयं से करने का प्रयास करिएगा। जैसे हमारा एक सेंटेंस है कि धीरे बोलो कहीं ऐसा ना हो कि वो सुन ले, तो इसे आप स्वयं से करने का प्रयास करिएगा। अब एक सेंटेंस और ले लेते हैं, जैसे शोर मत करो कहीं ऐसा ना हो कि अध्यापक क्लास में आ जाएं। तो इन दोनों सेंटेंसों को आप स्वयं से बनाने का प्रयास करिएगा। अब हम देखते हैं अपना अगला यूज about to का। about to का प्रयोग कहाँ पे होगा? इसका प्रयोग उस समय किया जाता है जब वाक्य में कोई कार्य होने ही वाला हो या होने ही वाला रहा हो। जैसे पहले आप सेंटेंस को समझ लीजिए। जैसे यहाँ पे हमने लिखा वह सब क्रिकेट खेलने ही वाले थे, मतलब क्रिकेट के खेलने का जो कार्य था वो होने ही वाला था। तो यहाँ पे आपको किसका यूज करना है? about to का यूज करना है। जहाँ भी सेंटेंस में आपको पढ़ने के बाद ऐसा लगे कि कार्य होने ही वाला है, ठीक है, वहाँ पे आपको यूज करना है किसका? about to का यूज करना है। अब इसका रूल क्या है? पहले हम लगाएंगे subject, is am are was were about to, verb की फर्स्ट फॉर्म, ऑब्जेक्ट अदर।
अब देखिए, अगर सेंटेंस प्रेजेंट में है, प्रेजेंट आप समझ रहे होंगे, तो हम किसका प्रयोग करेंगे? Is M R का। अगर सेंटेंस पास्ट में है तो हम वाज या वर का प्रयोग करेंगे, अगर सेंटेंस पास्ट में हो। और प्रेजेंट में रहेगा उस टाइम हम किसका प्रयोग करेंगे? Is M R का। तो यहाँ से देखिए, ये हमारा पहला सेंटेंस है कि वह सब क्रिकेट खेलने ही वाले थे। तो ये तो हमारा पास्ट में है, तो इसके साथ हम किसका यूज करेंगे? वाज या वर में से किसी का, किसी एक का यूज करेंगे। तो पहले हमारा क्या आ जाएगा? सब्जेक्ट। वह सब, ये हमारा सब्जेक्ट है, तो वह सबको हम क्या लिखेंगे? दे। उसके बाद देखिए, यहाँ से हमें इन पांचों में से किसी एक का प्रयोग करना है और बहुत ही ध्यान से आपको इसको देखना होगा कि सेंटेंस हमारा प्रेजेंट में है या पास्ट में है। अगर पास्ट में है तो आप वाज या वर में से कोई एक लगाइए। तो ये सेंटेंस हमारा जो है ये पास्ट में है, तो हम वाज या वर में से किसी एक का प्रयोग करेंगे। और यहाँ से हमारा सब्जेक्ट जो है ये बहुवचन है, तो बहुवचन सब्जेक्ट के साथ हम वर का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पे हमारा हो गया वर। उसके बाद हम यूज करेंगे about to का, तो यहाँ से हम लिख लेंगे about to. उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, वर्ब हमारा क्या है? खेलना। खेलने का क्या हो जाएगा? प्ले। उसके बाद क्या आएगा? ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट हमारा क्या है? क्रिकेट। तो सेंटेंस हमारा क्या बन जाएगा? They were about to play cricket. अब अगला हमारा सेंटेंस है वह, क्या वह आने ही वाला था। तो ये हमारा इंट्रोगेटिव सेंटेंस है और लास्ट में था आ गया, तो हम सेंटेंस को डब्ल्यू या सॉरी वाज या वर के यहाँ से शुरू करेंगे। तो क्या वह, इस, तो वह हमारा क्या है? सब्जेक्ट। तो वह जो सब्जेक्ट हमारा है ये सिंगुलर है, तो सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ वाज या वर में से किसी एक का प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करेंगे? वाज का। तो यहाँ पे हमारा हो जाएगा वाज। और इसके बाद क्या होगा? सब्जेक्ट हमारा जो है उसको लिखा जाएगा, सब्जेक्ट हमारा हो गया ही, और उसके बाद about to, about to. अब हमारा लास्ट में क्या बचता है? वर्ब। यहाँ पे देख सकते हैं आप, तो वर्ब हमारा क्या है? आना। तो आने का क्या हो जाएगा? कम। तो सेंटेंस हमारा क्या बन जाएगा? Was he about to come. अगला सेंटेंस हमारा है कि मैं बाजार जाने ही वाला हूँ। तो किस प्रकार से हम इसे बनाएंगे? I am about to go to market.
I am about to go to market. अब देखिए यहाँ पे हमने एम का यूज क्यों किया, क्योंकि यहाँ से आप देख सकते हैं कि ये जो सेंटेंस था ये किसमें है, प्रेजेंट में है। तो जब भी सेंटेंस प्रेजेंट में होगा उस टाइम हम इज एम आर का प्रयोग करेंगे और पास्ट में होगा तो वाज या वर में से किसी एक का यूज करेंगे। आशा करते हैं आप इतनी चीज़ों को अच्छे से समझ गए होंगे। तो ये आज की वीडियो का ये लास्ट यूज होगा had better का। अब देखिए इसका प्रयोग कहाँ पे होता है, इसका प्रयोग उस समय किया जाता है जब वाक्य में अच्छा होगा आ जाए। जब वाक्य में अच्छा होगा इस प्रकार का कोई शब्द आए तो उस टाइम हमें किसका प्रयोग करना है, had better का। जैसे आप नीचे देख सकते हैं, अच्छा होगा तुम यहाँ english बोलो, तो अच्छा होगा तुम वहाँ न जाओ। तो इस प्रकार के सेंटेंसों में हम किसका प्रयोग करते हैं, had better का। आप सिंपली ऐसे याद रखिएगा कि अगर सेंटेंस में अच्छा होगा आया तो उस टाइम had better का प्रयोग करेंगे। अब चलिए पहला हम बनाते हैं, अच्छा होगा तुम यहाँ english बोलो। तो सबसे पहले हमें क्या लाना है, सब्जेक्ट, उसके बाद वर्ब, उसके बाद ऑब्जेक्ट। ये तीन चीज़ें याद रखनी है हमको। और सब्जेक्ट के जस्ट बाद हमें had better का प्रयोग करना है। तो यहाँ पे क्या है, अच्छा होगा, तो you subject हमारा हो गया, ये हमारा सब्जेक्ट यहाँ पे तुम है तो इसका हमने यहाँ पे लिख लिया यू। और उसके बाद क्या करेंगे, had better, you had better. इसके बाद हमारा क्या आएगा, वर्ब। वर्ब हमारा क्या है, बोलना। बोलने का क्या हो जाएगा, स्पीक। उसके बाद ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट हमारा क्या है, english. तो ये हमारा english हो गया। उसके बाद देखिए सेंटेंस में कुछ बचता है क्या, जो बचता है वो किस में आ जाएगा, अदर में। <clears throat> तो यहाँ से हमारा क्या बच रहा है, यहाँ। तो यहाँ के लिए हम यूज करेंगे हियर। तो सेंटेंस हमारा क्या बन जाएगा, you had better speak English here. तो एक वाक्य हम आपके लिए छोड़ते हैं, इसे आप स्वयं से करिएगा और इसका आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। तो यहाँ से आप देखिए कि हमने यूज टू वुड का प्रयोग पढ़ लिया, started to began to का प्रयोग पढ़ लिया, should must ought to का पढ़ लिया, about to का पढ़ लिया, had better का पढ़ लिया। अब जो हमारी अगली वीडियो होगी वहाँ से हम पढ़ेंगे can, could, may, might, has to, have to, had to, will have to. तो वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। धन्यवाद।